आज हम डिस्कस करेंगे बेटा second part competitive intraspecific interaction. Last हमने कोऑपरेटिव इंट्रास्पेसिफिक इंटरेक्शन किया था, आज है कॉम्पिटिटिव इंटरेक्शन एक ही स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में रिसोर्सेज के लिए जो दोनों के लिए ही नेसेसरी हैं और लिमिटेड हैं। फ़ायदे क्या हैं इस कॉम्पिटिटिव रेगुलेट करे, जब कॉम्पिटिटिव इंटरेक्शन आ जाए पॉपुलेशन के बीच में तो वो पॉपुलेशन का साइज मेंटेन करता है और इकोलॉजिकल बैलेंस बनाए रखता है, अदरवाइज पॉपुलेशन का साइज ही बहुत बढ़ जाएगा। ठीक है, इसके बाद है बेटा आज का हमारा मेन टॉपिक इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शन। ठीक है, दो अलग अलग स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में जो इंटरेक्शन होता है, और इसमें ध्यान रखिएगा बेटा कि बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, और एक तीन नंबर का क्वेश्चन आना सीबीएसई में बिल्कुल hundred and one percent sure है कि इस इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शन में से आएगा। फर्स्ट है न्यूट्रलिज्म। इसमें क्या है, एक स्पीसीज का मेंबर जो है वो दूसरी स्पीसीज के मेंबर से बिल्कुल न्यूट्रल है, कोई अफेक्ट नहीं डाल रहा। जैसे आप एग्जांपल ले लो, श्रू जो है वो इंसेक्ट खाता है, रैट जो है वो आपके पास सीड खा रहा है, रैबिट जो है वो ग्रास खा रहा है। अगर ये एक साथ भी रह रहे हैं तीनों तो कोई अफेक्ट नहीं डालेंगे, न्यूट्रलिज्म। ठीक है, जीरो वाला इंटरेक्शन हो जाता है, जीरो जीरो। और इसे इस टाइप से भी आप चाहो तो शो कर सकते हो जीरो जीरो कि दोनों स्पीसीज न्यूट्रल हैं एक दूसरे के लिए। स्क्वेंजिंग क्या है आपके पास, the act of feeding by an individual, मतलब एक डेड एनिमल्स था, उसका जो बचा हुआ हिस्सा है वो कोई दूसरी स्पीसीज का मेंबर खा रहा है, स्क्वेंजिंग, साफ सफाई कर रहा है। जैसे वल्चर हैं, ये हाइना और जकाल ने जो लॉयन, मतलब क्या है आपके पास, feed on carcasses, hyena and jackal take the material left by the lion. Lion ने शिकार किया, उस मतलब बचा हुआ मटेरियल इनने खा लिया, और जो इतना भी आ, मतलब जो बिल्कुल ही वेस्ट डेड पार्ट था वो वल्चर ने खा लिया, साफ सफाई का काम कर रहे हैं। फिर है आपके पास कम कमेंसलिज्म, पॉजिटिव जीरो, जहां एक स्पीसीज को तो फायदा होगा पॉजिटिव और दूसरी स्पीसीज न्यूट्रल रहेगी जीरो। जिस स्पीसीज को फायदा हो रहा है उसे हम कहेंगे कमेंसल, और जो आपके पास न्यूट्रल है उसे कहेंगे होस्ट। जैसे हम एग्जांपल ले लें, ये ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा सा आपस में मिक्स जरूर होंगे लेकिन बार बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। पायलट फिश और शार्क, जो पायलट फिश है वो शार्क को फॉलो करती रहती है फ्री स्विमिंग मैनर में, मतलब उसको पीछे पीछे चलती रहती है। जो आपके पास ये क्या है, शार्क शिकार करेगी, उसके बाद जो कुछ फूड मटेरियल है, पीसेस ऑफ फूड टूट के इधर उधर जो गिर जाएगा, ये पायलट फिश उसे खाती रहती है। ठीक है, फॉर the same purpose जो आर्कटिक फोर्स है वो सील को फॉलो कर रहा है, जकाल जो है वो लॉयन को फॉलो कर रहा है। ठीक है, sucker fish and shark, sucker fish जैसे हमने ले लिया एरेमोसा, एकेनेस, एकेनेसिस एग्जाम्पल ले लिया हमने, वो क्या है आपके पास, attaches to the under side, shark के नीचे की साइड चिपक जाते हैं सक्कर की हेल्प से, और it ride, वो मतलब क्या है, शार्क के साथ साथ घूमते रहते हैं, ओकेजनली कभी कभी डिटैच हो जाते हैं और जो अगेन वो शार्क जब शिकार कर रही है अपने प्रे का तो जो बचा कुछ सा हिस्सा होता है, कुछ फ्रेगमेंट्स वो ये खाती रहती है। शार्क को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, उसको खाने को मिल रहा है। ब्रैंकेल्स और वेल जो ब्रैंकेल्स हैं वो आपके पास वेल से अटैच रहते हैं और जो वेल है using the whale only as space मतलब वो वहाँ पे स्पेस लेते रहते हैं वेल से वेल को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। फ़िश एंड सी कुकुम्बर कुछ स्मॉल फ़िश हैं जो आपके पास lives in the cloaca of the sea cucumber के क्लोइका पार्ट में रहती हैं और fishes emerges time to time बाहर निकलती हैं खाना खाने के लिए और वापस से उस सी कुकुम्बर के क्लोइका वाले पार्ट में आ जाते हैं। नेक्स्ट एग्ज़ाम्पल है बेटा कमेंसलिज्म के लिए बहुत सारे एग्ज़ाम्पल हैं आपके पास फ़िश एंड सी यूरकिन एक ट्रॉपिकल फ़िश एलियो एलियोसस नाम ले सकते हैं आप। Lives among the spine sea urchin के स्पाइंस में रहती है और फ़िश को उन स्पाइन के कारण प्रोटेक्शन मिलती है और सी यूरकिन को कोई उससे ज़्यादा अफेक्ट नहीं होता। बर्ड्स और ट्रीज जो बर्ड्स हैं वो ट्रीज के ऊपर रेस्ट करते हैं नेस्ट ऑन the trees और बर्ड्स रिलेशनशिप बेनिफिशियल हैं, ठीक है? और एपीफाइट्स आप ले सकते हो जो स्मॉल प्लांट किसी और प्लांट के स्टेम पार्ट पे ग्रो कर जाते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अंदर, वो क्या है स्पेस लेते रहते हैं दूसरे प्लांट से। और होस्ट प्लांट को के ऊपर कोई बुरा असर नहीं डालते वो। बैक्टीरिया और ह्यूमन स्किन, ह्यूमन की स्किन के ऊपर बहुत सारे बैक्टीरिया जैसे स्टेफाइलोकोकस रहते हैं और वो उनको रहने के लिए जगह मिल जाती है। Do not harm the skin, वो कोई हार्मफुल इफ़ेक्ट नहीं डाल रहे। जैसे कैटल इग्रेट और ग्रेजिंग कैटल, जो कैटल है वो अपना घास खाने के लिए चलता रहता है और जो ये कैटल इर्गेट इग्रेट है वो उसके पीछे पीछे चलता रहता है और वहाँ से मतलब जो उसके पैरों से जितनी मिट्टी इधर उधर है उसमें जो छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं वो उसको खाता रहता है। Sea anemone and clown fish, clown fish जो है वो जो सी एनिमोन के स्टिंगिंग डंक मारने वाले टेंटिकल्स हैं वहाँ रह रही है और वहाँ से प्रोटेक्शन लेती रहती है और सी एनिमोन को इससे कोई ज़्यादा अफेक्ट नहीं हो रहा है। ये थे टेन एग्जाम्पल आपके कमेंसलिज्म के। नेक्स्ट है प्रोटोकॉपरेशन, जहाँ दोनों को फ़ायदा हो। ये एक ऐसा एसोसिएशन है जहाँ जब तक दो ऑर्गेनिज्म साथ हैं दोनों को फ़ायदा होगा और अगर वो एक दूसरे से अलग हो जाएँ तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। आप इसे फैकल्टेटिव म्यूचुअलिज्म कह सकते हो। म्यूचुअलिज्म में वो एक दूसरे के बिना रह ही नहीं सकते, यहाँ वो इजीली एक दूसरे के बिना भी रह सकते हैं। जैसे बर्ड्स एंड कैटल्स हैं, small birds sit on the cattle के ऊपर वो बैठ जाते हैं और जितने पैरासाइट हैं जैसे लाइस्टिक वगैरह उनको वो रिमूव करते रहते हैं। बर्ड्स को फूड मिल जाता है और कैटल का उन पैरासाइट से पीछा छूट जाता है। दो दोनों दोनों को फायदा, अगर अलग भी हो जाए तो फर्क नहीं पड़ेगा। बर्ड्स एंड क्रोकोडाइल, बर्ड्स जो हैं उनको फूड मिल जाता है, क्रोकोडाइल के भी पैरेट से पीछा छूट जाता है। श्रिम्प और फिश की अगर हम बात करें, shrimp stands on the coral reef के ऊपर खड़ा हो जाता है और आ, जो उसके ब्राइटली कलर के एंटीना है उसे वो हिलाता रहता है और इस एंटीने हिलाने के कारण क्या है वो अट्रैक्ट करता है फिश को।
जो which line up and shrimp eats up their parasite shrimp को खाने को मिल जाता है फ़ीड फ़िश के क्या है, पीछा छूट जाता है उन पैरासाइट से। Human and intestinal bacteria human के अंदर इंटेस्टाइन वाले पार्ट में जैसे ई कोलाई और स्ट्रेप्टोकॉकस फिकैलिस ये बैक्टीरिया रहते हैं, ठीक है ह्यूमन के कॉलन वाले पार्ट में और प्रोटीन कंटेंट के ऊपर ये मतलब जो चाइल्ड मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन से जो रीजन फ़ीड मटेरियल आ रहा है उसके ऊपर ये उसको ब्रेक करते रहते हैं प्रोटीन पार्ट को अमीनो एसिड के अंदर और उसे ब्लड के अंदर एब्जॉर्प्शन में हेल्पफुल जो कॉलन बैक्टीरिया हैं वो vitamin B one B two और विटामिन के भी आपके पास सिंथेसाइज करवाते हैं और पैथोजेनिक जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसे मतलब एस्टेब्लिश नहीं होने देते इंटेस्टाइन में और बदले में इन्हें रहने को जगह मिल जाती है। फ़िश एंड बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो डीप सी फ़िश जैसे आपके पास ल्यूमिनी ल्यूमिनेंस जो फ़िश होती हैं जो इलेक्ट्रिक जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी करंट इमिट लाइट वो लाइट रिलीज़ करेंगी जो एक्चुअल में उनके अंदर जो बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं उनके थ्रू रिलीज़ की जाती है। और बैक्टीरिया को रहने के लिए स्पेस मिल जाता है, खाने को मिल जाता है, ठीक है, और फ़िश को अपनी प्रोटेक्शन के लिए और प्रे को अट्रैक्ट करने के लिए लाइट मिल जाती है। फिफ्थ है बेटा, ये पाँच एग्जाम्पल थे प्रोटोकॉपरेशन के। नेक्स्ट है म्यूचुअलिज्म। पॉजिटिव पॉजिटिव दोनों को फ़ायदा होंगे, लेकिन दोनों स्पीसीज एक दूसरे के बिना उनका सर्वाइवल नहीं है, जैसे टर्माइट्स और फ्लैजिलेट्स। टर्माइट्स ज़रूर लकड़ी के ऊपर सर्वाइव करता है, वुड के सेल्यूलोज पार्ट पे, लेकिन टर्माइट के पास खुद का सेल्यूलेज एंजाइम नहीं है, ठीक है, और फिर भी वो वुड पे ही सर्वाइव कर सकता है। फ्लैजिलेट्स that live, जो फ्लैजिलेट उनके इंटेस्टाइन पार्ट में रहते हैं, जैसे ट्राइको ट्राइकोनिम्फा, वो एंजाइम सिक्रेट करेंगे बीटा ग्लूकोसाइडेज, जो सेल्यूलोज को, वुड का जो सेल्यूलोज है उसको शुगर में कन्वर्ट करता है और दोनों उसे यूज करते हैं। और इसको ट्रिकोनिम्फा को क्या फायदा है, उसको रहने को जगह मिल रही है। रूमिनेंट एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो बैक्टीरिया हैं, सिलिएट्स हैं, वो फूड मिल जाता है उनको, शेल्टर मिल जाता है, जो रूमिनेंट के स्टमक के अंदर वो रहते हैं, और यहाँ पे वो अगेन सेलुलेज एंजाइम सिक्रेट करते हैं जो सेलुलोज को डाइजेस्ट करने में हेल्पफुल होता है रूमिनेंट एनिमल्स की बॉडी में। नेक्स्ट एग्जांपल है सी एनिमोन और हर्मिट क्रैब का। सी एनिमोन एडमीशिया पेलिकेटा, वो क्या करेगा, is used as a home by the hermit crab. Hermit crab जो है वो सी एनिमोन के साथ रह रहा है, उसके अंदर रह रहा है। The anemone protect the crab, anemone उसे प्रोटेक्ट करता है एनिमीज से, और विद इट्स निमेटोसिस्ट जो उसके अंदर है सी एनिमोन के, उसके थ्रू। और एनिमोन क्या है, receive the pieces of food dropped by the crab, वो उस फूड को रिसीव करता रहता है। फ्लावर ऑन इंसेक्ट, ठीक है, वो एक पॉलिनेशन में हेल्पफुल है, दूसरा इंसेक्ट को खाने को मिल जाता है। In many species of fig tree can be pollinated only by the particular, वो जो फिक्स है कि वो वास्प के थ्रू ही होगा और किसी के थ्रू वो हो ही नहीं सकता pollination. Lichen, symbiotic association present between the algae and fungus. Mycorrhiza, fungus का सिम्बायोटिक एसोसिएशन हायर प्लांट्स की रूट के साथ ही हम पढ़ भी चुके हैं, इसलिए सिर्फ नाम मेंशन किया है। राइजोबियम और लेग्यूमिनस प्लांट की रूट के अंदर जो रूट नॉड्यूल्स होते हैं वहाँ पे राइजोबियम बैक्टीरिया uh, मिलता है।
ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्पफुल है और राइजोबियम को रहने को जगह मिल जाती है। नेक्स्ट एग्जांपल आप ले सकते हो हाइड्रा और प्रोटिस्ट का। ग्रीन प्रोटिस्ट जैसे कोरोला है और आपके पास वेलगेरिस है। ये lives in the Chlorella vulgaris gastrodermal जो रीजन है ग्रीन हाइड्रा का, उसके अंदर ये रहते हैं। क्लोरोहाइड्रा, ग्रीन के लिए क्लोरोहाइड्रा वर्ड यूज हुआ है। प्रोटिस्ट गेट the habitat, उसको रहने को जगह मिल जाती है, मिनरल वाटर मिल जाते हैं हाइड्रा सेल से, और सिंथेसाइज द ऑर्गेनिक, वो ऑर्गेनिक फूड सिंथेसाइज कर देता है, जिसे हाइड्रा भी यूज कर लेता है। फिफ्थ हमारा टाइप था म्यूचुअलिज्म, उसके बाद सिक्स टाइप है, ये एग्जांपल नहीं है, नेक्स्ट टाइप है interdependence of animals and plants के पॉजिटिव पॉजिटिव म्यूचुअलिज्म ही शो कर रहे हैं, दोनों को इसमें फायदा होता है। नेक्स्ट है अमेंसिलिज्म, नेगेटिव जीरो, जहां एक स्पीसीज को नुकसान होगा और दूसरा न्यूट्रल रहेगा, दूसरे को फायदा भी नहीं है फिर भी दूसरे को नुकसान कर रहा है वो। जिसको, जिसके ऊपर एडवर्सली अफेक्ट आ रहा है उसे कहेंगे अमेंसल, और affecting species, the adversely affected species को हम अमेंसल कह रहे हैं और दूसरी स्पीसीज को हम इनहिबिटर कह रहे हैं जो न्यूट्रल है। जैसे माउल्ड्स, पेनिसिलियम नोटेटम, माउल्ड मतलब फंगस प्रोड्यूस, ये प्रोड्यूस करती है एंटीबायोटिक पेनिसिलिन, इससे इस फंगस को कोई फायदा नहीं हुआ, लेकिन ये पेनिसिलिन जो इससे प्रोड्यूस हुई है बहुत सारे बैक्टीरिया को मार देती है। बैक्टीरिया, जैसे बैक्टीरिया हम ले रहे हैं स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रिसियस, ये आपके पास एंटीबायोटिक प्रोड्यूस करता है स्ट्रेप्टोमाइसिन, जो अदर बैक्टीरिया के लिए हार्मफुल है। प्लांट्स, कुछ प्लांट हैं वो ऐसे मटेरियल सिक्रेट करेंगे जो अदर प्लांट्स की ग्रोथ को रोक देते हैं, जो उनके वाटर और मिनरल्स वगैरह कुछ भी ले रहे थे। जैसे वालनट, जुगलस रिगिया प्लांट लें एग्जाम्पल के तौर पे हम, ये जुगलोन सब्सटेंस रिलीज करता है जिसके कारण अदर प्लांट्स की ग्रोथ रुक जाती है। अगर हम एग्जाम्पल लें एलोमोन्स का, तो ये ओल्ड प्लांट्स के थ्रू रिलीज किया जाता है, जैसे ग्रिवेलिया रोब्यूस्टा, ये क्या है, सीडलिंग इसके आसपास जो है उसकी ग्रोथ को रोक देता है। ऐसी क्रॉप्स को हम स्मूदर क्रॉप भी बोलते हैं, सनफ्लावर्स, सॉर्गम, बार्ले, इन्हें स्मूदर क्रॉप कहा जाता है। ये अपने आसपास विड की ग्रोथ को खुद ही रोक देते हैं। तुलसी भी इसी कैटेगरी में है। फिर है animal amensalism also occur when a large animal step on, कोई बहुत बड़े साइज का एनिमल है वो किसी छोटे साइज के एनिमल्स को बस ऐसे ही मार देता है, उससे उसको कोई फायदा भी नहीं हो रहा लेकिन मार देता है। नेक्स्ट है बेटा एट्थ टाइप कंपटीशन, इंटरेक्शन दो अलग अलग स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में किसी पर्टिकुलर रिसोर्स को लेके जो लिमिटेड था तो उसका जो असर आएगा। अगर हम टाइप्स ऑफ इंटरेक्शन की बात करें तो इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन जो हम कर चुके हैं सेम स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में, एक है इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन अलग अलग स्पीसीज के मेंबर्स के बीच में। जैसे आपके पास कार्निवोरस एनिमल्स जैसे टाइगर है, लेपर्ड है, वो compete for the सेम प्रे, एक ही प्रे है और दोनों टाइगर लेपर्ड अलग अलग स्पीसीज के, उसके लिए कंपटीशन शो कर। नेक्स्ट है प्रीडेशन, दो स्पीसीज के बीच में इंटरेक्शन जिसमें एक जो है प्रीडेटर जो है वो दूसरे प्रे जो स्पीसीज है उसको पकड़ेगा, मार देगा और खा जाएगा। बायोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ पेस्ट इस प्रीडेशन के बेसिस पे पॉसिबल है, जो हम पढ़ भी चुके हैं थर्ड यूनिट के अंदर, जैसे लेडी बर्ड बीटल है वो इंसेक्ट पेस्ट को खा जाता है। लार्वी लार्विसीडियल फिश जैसे गैम्बूशिया फिश है वो मॉस्किटो लार्वे को खा जाता है। ये क्वेश्चन कई बार एक नंबर में आ जाता है। और माइन जो एक्रीडोथिकस और ट्रिस्टस है वो लॉक्टस को, मतलब जो ये ग्रास हॉपर वगैरह उनको डिस्ट्रॉय कर देता है। नेक्स्ट टेंथ टाइप है पैरासिटिज्म, दो स्पीसीज के बीच में इंटरेक्शन जिसमें एक होगा पैरासाइट और एक रहेगा होस्ट। जो लार्जर वन है वो होस्ट है और छोटे वाला पैरासाइट है। हाइपर पैरासाइट, देखिए हाइपर पैरासाइट में क्या है, a parasite living on another parasite, एक पैरासाइट है और उस पैरासाइट के ऊपर एक और पैरासाइट सर्वाइव कर रहा है, जैसे प्लाज्मोडियम, वो हाइपर पैरासाइट है, फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो के साथ वो रह रहा है, जो खुद मॉस्किटो ये जो है वो ह्यूमन के ऊपर एक पैरासाइट है। है ब्रूड पैरासिटिज्म, इसमें क्या है ब्रूड पैरासिटिज्म में जो बर्ड है, बर्ड्स के अंदर ये फिनोमेना देखने को मिलते हैं, एक जो ऑर्गेनिज्म होगा, एक जो बर्ड होगा जो पैरासाइट की तरह काम कर रहा है, वो अपने एग किसी और बर्ड के नेस्ट में रिलीज कर देगा। इनके एग सेम साइज के हैं और वो जो जिसके नेस्ट में है वो उसकी पूरी तरह से केयर करता है, सारी देखभाल करता है और बाद में पता चलता है ये किसी और के एग थे। जैसे eggs of cuckoo koel, the eggs of crow resemble in same size, colour में भी सेम होते हैं, इसलिए cuckoo lays its egg in the crow's nest. ये कुकू अपने एग क्रो के नेस्ट में रिलीज कर देती है, ब्रूड पैरासिटिज्म है। टाइप्स ऑफ पैरासाइट की बात करें, आपके पास एंडो पैरासाइट जो बॉडी के अंदर रहे जैसे liver fluke, Plasmodium vivax, Wuchereria bancrofti, और एक्टोपैरासाइट जो बॉडी से बाहर रहे जैसे टिक, लाइस और इचमाइट। परमानेंट पैरासाइट जो परमानेंटली शो करें जैसे वाउचेरिया, एस्कैरिस, टेम्परेरी कुछ टाइम के लिए जैसे लीच, मॉस्किटो, सैंडफ्लाई, और फाइटो पैरासाइट जो प्लांट के ऊपर रहे जैसे कस्कटा। एक क्वेश्चन जरूर कर लेना, name the plant part on which phytophagous feed, phyto word relates with the plant, ठीक है। दो सैप मटेरियल जो है प्लांट पार्ट का, सैप जो मटेरियल है जैसे लीव्स और स्टेम का, उसके ऊपर ये फीड करते हैं। एक टर्म है आपके पास की स्टोन स्पीसीज, ये कुछ एनिमल्स होते हैं जो लॉन्ग लास्टिंग, मतलब ये जब एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है और लॉन्ग लास्टिंग चेंजेस ये कॉज कर सकते हैं, अगर ये चाहें तो इन्हें कहेंगे की स्टोन स्पीसीज। ये जो स्पीसीज हैं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एनवायरनमेंट के अंदर, जैसे एलिफेंट, क्रोकोडाइल पूरा एनवायरनमेंट चेंज कर सकते हैं। एलिफेंट डैमेज द ट्री और पूरे मतलब ये ब्रांच वगैरह तोड़ के पूरे ट्री को, पूरे फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। क्रोकोडाइल ये स्विमिंग मूवमेंट शो करेंगे और ये कई बार इतने बड़े साइज के होते हैं कि जहां से भी ये जा रहे हैं वहां पूरे पिट्स, मतलब गहरे जो मतलब पूरे पिट्स, खड्डा लाइक जो स्ट्रक्चर उसे वो मतलब बनाते हुए चलते हैं और फ्री ऑफ रूटेड वेजिटेशन को भी ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। और अगर उनमें उन पिट लाइक स्ट्रक्चर में पानी भर के कई बार क्या है छोटी मोटी फिश वहाँ ग्रो कर सकती हैं। क्रिटिकल लिंक स्पीसीज, कुछ स्पीसीज हैं फंक्शन करती हैं जो आपके पास की स्टोन स्पीसीज के तरह। Several species play important role in supporting network species, बहुत सारी स्पीसीज उस सपोर्टिंग नेटवर्क में हेल्पफुल हैं। डिस्पर्सल एजेंट और एब्जॉर्प्शन सर्कुलेशन आर कॉल्ड, मतलब जो एक दूसरे से लिंक कर रही हैं वो पूरी क्रिटिकल लिंक स्पीसीज, जैसे माइकोराइजल फंगस है वो आपके पास क्रिटिकल लिंक स्पीसीज है जो वस्कुलर प्लांट को न्यूट्रिएंट हेल्प एब्जॉर्प्शन में हेल्पफुल है। इकोटोन्स क्या हैं आपके पास, दो बायोटिक कम्युनिटी हैं एक दूसरे के साथ बिल्कुल लाई कर रहे हैं, उनके अंदर कोई शार्प लाइन और नहीं होती डिमार्केशन की। डायग्राम से देखिए आप, ये देखो ये एक आपके पास इकोसिस्टम था, ये एक इकोसिस्टम था, ये जो शेडेड एरिया है यहाँ पे ये मर्ज कर रही हैं, ठीक है, कोई शार्प बाउंड्री नहीं है, इन दो के जो हैं वो मर्ज हो रहा है, इस मर्जिंग वाले एरिया को नाम देते हैं इकोटोन। नेक्स्ट है edge effect, the total number of species is greater in ecotone. यहाँ की भी स्पीसीज यहाँ है, यहाँ की भी यहाँ है, जो टोटल नंबर ऑफ स्पीसीज होगा वहाँ, मतलब यहाँ स्पीसीज रिचनेस बहुत ज्यादा होगी, इसे कहते हैं हम एज अफेक्ट। और यहाँ जो स्पीसीज अवेलेबल है उन्हें कहेंगे हम एज स्पीसीज, जैसे ग्रासलैंड और फॉरेस्ट के बीच में फ्यू स्पीसीज दोनों से लाई कर जाएं, एज स्पीसीज जो यहाँ लाई करेंगी।